यह व्लकम टू माइण व्लॉग सो गाइस आज हम जारे मंदीर की ओर अगर देपताची निकाले होंगे तो मुझे उपर जाके दोडू पहनना पड़ेगा फिलाल मैंने टोपी तो लगा लिए क्योंकि मंदीर जाई रहे हैं प्यू भी जा रहे हैं ममी वगेरे सब जा रहे है प्यू और मैं थोड़े पीछे है तो यहां पर मैं डॉल का कुछ सामान बुल गई तो मैं लेने के लिए वापस आ गई थी उसके बाद प्यू और मैं जाने लगे लेट हम दोनों सबसे लेट ही हो गया इस बारी फिर से और जाना भी इतना दूर है तो चलिए चलते हम चलो फाइनली कहां हो दिख्या काफी देर चलने के बाद थकावट आप लोग चेरे पर देख सकते हैं पसीना पसीना होगे सीवेसली गर्मी थी उसके बाद हम लोग पहुंच गए मंदीर के पास क्योंकि इतनी गर्मी में मैं नीचे से दोडू पहन के नहीं आ सकती थी गर मैंने के बाद मैंने यहां पर से डाली इसको कहते है चोली जो की ग्रीन नहीं आज ममा रेड लेके आया थे सो मैंने बाद में नोट किया सो ग्रेड भी मुझ पर अच्छी लगी मैंने रेड फर्स टाइम पहना एंडर बहुत प्यारी लगी मुझ पर यहां पर देख रही प्यू को माता टिक वाया मंदिर के पास बाहर दर्वाजे पर यहां पर देखिए इतने सारे लोग थे कुछ लोग यह तो कमी लोग है यहां पर आसपास ही कुछ लोग उपर को भी दे तो यहां पर मैंने चुपके से छोटी सी क्लीप बना ली थी देवताजी कि हे बगवा की थोड़ी सी क्लीप सो देखिए हमारा मंदिर यहां पर कितना प्यारा है कितने प्यार बहुत ही प्यारा लग रहा था यहां पर बहुत सुन्दर लुकाती है मंदिर की जिस तरह का डिजाइन बहुत प्यार है उसके बाद यहां पर प्रशाद बांटा जा रहा था सबको तो मैंने चुपके से छोटी से एक क्लिप फिर से ले ली थी एंड फाइनली हमें यहां पर प्रशाद मिल गया था हलवा एंड इसको कहते चीला तो पियू और रुदर भी यहां पर प्रेम से खा रहे थे मुझे अच्छा लगा कि चलिए गाहों का रिवाज जी सही सारी चीज़े फॉलो करे थे उसके बाद मैं यहां डॉल को बैट के सुलाने लग गई थी लोगों के बीच बैट गई थी तो पियू ने मेरी चुपके से एक क्लिप बना ली जो कि बहुत ही प्यारी बनी थी सो मैंने इस क्लिप को भी फॉन इस व्लॉग में यूज कर लिया और यहां पर देखिए बाहर लोग बैटे हुए थे उसके बाद मन कुछ लोग अंदर मंदिर में कुछ लोग उपर क्यों रहे कुछ लोग नीचे क्यों लोग तो बहुत है गाई यहां पर कमी बैठे हुए थे फिर में मैं यहां पर साइड में कड़े हो के थोड़ी सी बना ली थी क्लिप उसके बाद देख लीजिए यहां पर इक यह साप वाली आकृती बनाई गई थी उसके बाद यह जो है यह किसी बेड का या बकरे का उस और फेस तो रही है यह वाले का सींग बट रहले है इतने लंबी-ंबे सिंग पता नहीं किस चीज कि किसी जानवर के सेंग होंगे नमस्ते दोस्तों तो आप लोग को पता है कि मैं इस टाइम किनोर में हूँ मैं किनोर के नाथपा गाहों में हूँ इस टाइम यहां पर सारे लोग गाहों के लोग किकटा हुए है क्योंकि यहां पर मिनाया जा रहा है दाक्रियानिंग का मेला तो दाख्रान का मेला क्या होता है तुलड़ा बहुत है अगर आप बता पाई या बता क्यों इस ताइम पर दाख्रानिंग मेला क्यों बिनाए जाता है तो आज कोई जड़ी गुटी टाइप का कोई फूल खिला होता है वो स्पेशल लाके देख्ते को चड़ता है तो वो कुछ लोग लेके आते हैं और देख्ता को चड़ाते हैं और सब को घरों में भी बारते हैं जो बेडबख्यों के साथ रहते हैं उपर वो लोग लाके देख्ते को यहां को चड़ाता है और साथ ही साथ आज इकटे होने का एक मोटीव यह भी है कि यहां पर एक पोजी है गाहों के जो की रिटायर आए थे तो यहां का कल्चर देख्या कि इतना अच्छा है दोस्तों कि यहां के लोग इखटे हो के सारे गाहों के पूरे गाहों के लोग चाहे वो अधर कास्ट हो लोएर कास्ट हो या अपर कास्ट हो सब मिलके सेलियो है करते हैं यहां पर सारे गाहों के लोगों को इखटा करके बोजन खिलाया जाता है कुशी से सो यह एक पार्टी टाइप बागी हमारा किनौर का कलचर दूरी है देव पूनी है, देवों की नगड़ी और फिलाल हम लोग इस ताइप देवता के सथान पे इंट मोजूर है बागी देवता की क्रिपा बनी रहे सब पे अगले साल पी इसी तरह दाखनेयान आए और जितने लोगे आप सेल्विएट करें दुबारा से सल्विएट करें तेंक्यू तो आप लोग से मैं जानना चाहूंगी यह जो देवता को फूल लाते है इस फूल का क्या नाम होता है आप लोग क्या थोड़ा बहुत इसके मैंने सुना है कि यहां पर लोग कठे हो के एक साथ गाना बजाना सब कुछ करते है और हर कल्चर या फिर जो भी आप लोग का यहां तेवार होता है उस पर एक गाना बना होता है तो जैसे दाक्रियान इस पर भी कोई गाना बना है तो थोड़ा बहुत आप लोग गा के सुनाएंगे थोड़ा सा बस कुछ बोल कुछ लवज आप लोग यह दाक्रियानिंग के गाने गाना गा के सुनाना चाहेंगे तो करोद कि लवज पैसे तो आपर को म estás है कर दो बार को वार जाफ डाय और टाछ seb MAY लदान आपर को मैंनन से अ कर दा है सुच्समा को बजा की आप है कर दोदेनी औरे ते रांज जो तो ओ पोटने रहां है ओ शलो नांग जोडोंगे ओने आशांग्योंगे नमन ऐसी देव बूमी को नमन है ऐसी जगा को जहां पर देवता स्वयम वास करते हैं और एक साथ लोग मिलके सारे एक साथ हर कल्चर और हर त्यवार को सेलिब्रेट करते हैं जिसके भी खुशी हो गम हो कुछ पर सब लोग एक साथ सेलिब्रेट करते हैं बस नमन ऐसी देव बूमी को तो अब यहां पर सब लोग खाना काने लग गए थे सबसे पहले यहां पे मिलता है मैटन जो की सबने ले लिया हमने भी खाले है उसके बाद हम लोग चल पड़े मैंने पूछा पियो से कितना इंजोई किया सो खाना तो पेट बर की खाले था मैंने आगे क्लिप नहीं बनाई उसके बाद हम लोग चल पड़े गर की और एंड जा झाल ये कुछंगे जाकी बादेन खेघरेन